Target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में चार प्रमुख सूचनाएं हैं। एक है बिहार शिक्षक भर्ती की बड़ी अपडेट, दूसरी सूचना है UP TGT PGT तदर्थ शिक्षकों की, और तीसरी सूचना है ढाई लाख सरकारी नौकरियों की घोषणा, और लास्ट जो सूचना है वो है इलाहाबाद HIGH COURT भर्ती की। तो शुरुआत हम यहीं से करेंगे, इलाहाबाद HIGH COURT भर्ती से। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें, और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट से सबसे पहले मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं। और बात हो रही थी इलाहाबाद HIGH COURT भर्ती की। जैसे कि यहाँ पर लिखा है, HIGH COURT के 26 अनुभाग अधिकारी बनाए गए सहायक निबंधक। काफी दिन से इलाहाबाद HIGH COURT भर्ती के बारे में मैंने वीडियो नहीं बनाया है। पिछले महीने आप लोगों को जानकारी दी थी कि HIGH COURT में RO ARO के बहुत सारे पद रिक्त हैं और साल के अंत में आप लोगों को इसकी भर्ती देखने को मिल सकती है। लेकिन उसमें एक रोड़ा आ गया था, एक समस्या आ गई थी कि कुछ, RO, ARO और अनुभाग इत्यादि, जो अनुभाग अधिकारी इत्यादि का प्रमोशन होना था, तो इसका इंतजार किया जा रहा है कि जैसे ही इन सभी का प्रमोशन हो जाएगा और जो पद रिक्त रह जाएंगे उन पदों पर भर्ती की जाएगी। जैसे से सहायक समीक्षा अधिकारी का प्रमोशन समीक्षा अधिकारी में होता है, समीक्षा अधिकारी का जो प्रमोशन होता है वो अनुभाग अधिकारी में होता है, और अनुभाग अधिकारी का जो प्रमोशन होता है वो सहायक निबंधक पर होता है, सहायक निबंधक के पद पर होता है। और इसी की वजह से ये जो प्रक्रिया है वो रुक गई थी विज्ञापन। और दूसरी तरफ की, अ, इलाहाबाद HIGH COURT में जो मुख्य न्यायाधीश, उनका रिटायरमेंट भी है 21 नवंबर को, और उसके बाद में दूसरे, अ, चीफ जस्टिस बनेंगे। शायद अरविंद सांगवान एक जज हैं, अ, चंडीगढ़ के, शायद वो चीफ जस्टिस बन रहे हैं। 22 नवंबर को नए चीफ जस्टिस प्रयागराज में आ जाएंगे, बना दिए जाएंगे। वो तो इलाहाबाद HIGH COURT में है जिनको बनना है। तो विद्यार्थियों को थोड़ा सा इंतजार करना पड़ सकता है, प्रमोशन की प्रक्रिया कंप्लीट हो रही है। और आप लोगों ने ये देखा है आज के समाचार पत्र में कि अनुभाग अधिकारी जो 26 वो सहायक निबंधक बने हैं, और RO और ARO का जो प्रमोशन है वो चल रहा है, प्रक्रिया भी कंप्लीट नहीं हुई है। जैसे ये दोनों चीजें कंप्लीट हो जाती हैं और उसके बाद में आप लोगों को विज्ञापन देखने को मिलेगा। अगली सूचना है साढ़े चार सौ में सिलेंडर, ढाई लाख नौकरी, ये घोषणा की है भारतीय जनता पार्टी ने। जैसा कि मैंने कहा था, आप लोगों को जानकारी दी थी कि, अ, BPSC यानी बिहार सरकार ने जो शिक्षक भर्ती का विज्ञापन निकाला है, इसके साथ में अन्य विभागों में भी, भी जो भर्तियों के विज्ञापन निकल रहे हैं, चाहे वो पुलिस कांस्टेबल भर्ती वाली बात जो विज्ञापन अभी हाल ही में निकला था या अन्य विभागों में, इससे, अ, जो विपक्ष की पार्टियां हैं उनमें खलबली मच गई है और वो भर्तियां निकालें या ना निकालें, लेकिन घोषणाएं करना शुरू कर दी हैं। कमेंट बॉक्स में बताएं, जैसे कि अभी छत्तीसगढ़ में जब चुनाव थे तो छत्तीस भी हो रहे हैं, वहां पर भी आज भी है वहां पर चुनाव, तो वहां पर भी बीजेपी सरकार ने इसी तरीके की घोषणा की, तब मैंने वीडियो बनाया था। तो कमेंट बॉक्स में आप लोग अवश्य बताएं, क्या वास्तव में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ढाई लाख नौकरियां देगी? और कमेंट करिए आप लोग, इसके बाद में आप लोग उसको शेयर भी कर दीजिए, ये वीडियो राजस्थान तक पहुंच जाए, छत्तीसगढ़ में भी पहुंच जाए, चूंकि आज चुनाव है। उत्तर प्रदेश में जब अभी दोबारा जब चुनाव हुए थे विधानसभा के, तब भी मुख्यमंत्री द्वारा ये कहा गया था कि सरकार बनने के नब्बे दिन के अंदर जितने भी रिक्त पद हैं हम उनको भरेंगे। लेकिन क्या आपको ऐसा लगता है? यहाँ देखिए लिखा, भाजपा ने राजस्थान विधानसभा चुनाव के लिए घोषणा पत्र गुरुवार को जारी कर दिया। इसमें युवाओं को पांच साल में ढाई लाख सरकारी नौकरी और गरीब महिलाओं को साढ़े चार सौ रुपए में रसोई गैस सिलेंडर देने का वादा किया गया है। इसी तरीके से छत्तीसगढ़ में भी ये कहा गया है कि हम सत्तावन हजार शिक्षकों की भर्ती करेंगे। तो ये सूचना तो हो गई ढाई लाख सरकारी नौकरियों की, और अगली सूचना है बिहार शिक्षक भर्ती की, जहां से वास्तव में भर्तियां निकल रही हैं। लिखा, शिक्षक भर्ती पंजीयन की तिथि आगे नहीं बढ़ेगी, आज आखिरी दिन है रजिस्ट्रेशन की। शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के दूसरे चरण में शामिल होने के लिए पंजीयन और शुल्क जमा करने की तिथि नहीं बढ़ेगी। इसकी अंतिम तिथि शुक्रवार यानी सत्रह नवंबर तक ही है। बिहार लोक सेवा आयोग ने गुरुवार को विज्ञप्ति जारी कर यह जानकारी साझा की है। शिक्षक नियुक्ति के लिए आवेदन फॉर्म पर तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन के बारे में जानकारी दी गई है कि इस बार कुल कितने रजिस्ट्रेशन हुए हैं। जैसे यहाँ लिखा है, अब तक पांच लाख छत्तीस हजार अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन कराया है, वहीं पांच लाख तीन हजार ने शुल्क जमा कर दिया है, जिसकी लास्ट डेट आज है। जबकि यहाँ पर लिखा दो लाख तिहत्तर हजार ने परीक्षा का फॉर्म भी भर दिया। BPSC की अगली सूचना है, पांचवीं तक का पाठ्यक्रम जारी कर दिया गया है। शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए बिहार लोक सेवा आयोग ने पहली से पांचवीं कक्षा का संशोधित पाठ्यक्रम जारी कर दिया, जिसके बारे में मैंने कल ही आप लोगों को जानकारी दी थी कि अब केवल प्राथमिक शिक्षक भर्ती में दो भाग होंगे, भाग एक और भाग दो पेपर का। भाग एक में तीस नंबर की जो भाषा का पेपर होगा और भाग दो में एक सौ बीस अंकों की परीक्षा होगी, जिसमें समान अध्ययन इत्यादि पूछा जाएगा। जो हाल ही में एक लाख बीस हजार शिक्षक भर्ती कंप्लीट हुई है, उनके नब्बे हजार शिक्षकों को स्कूल भी आवंटित कर दिया गया है। अगली सूचना है UP TGT PGT तदर्थ शिक्षकों की। लिखा है, तदर्थ शिक्षकों की सेवा सुरक्षा के लिए पूरे प्रदेश में प्रदर्शन। युवा मंच और बहुत सारे छात्रों ने एक अभियान चलाया था कि तदर्थ शिक्षकों की नियुक्तियां हैं वो अवैध हुई हैं। इसी को लेकर के मामला कोर्ट भी गया था। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इन तदर्थ शिक्षकों को फाइनली बाहर कर दिया गया है और हाल ही में अभी राज्य सरकार की तरफ से भी नोटिस जारी की गई है कि इनको बाहर कर दिया जाए, अब इनको कोई वेतन वगैरह नहीं दिया जाएगा। वास्तव में इनकी जो नियुक्तियां हैं वो प्रबंधकों इत्यादि की मनमानी से अधिकारियों की मिली भगत से हुई थी और ये तदर्थ शिक्षक बहुत सारे ऐसे तदर्थ शिक्षक थे जो सरकारी कोष से वेतन भी पा रहे थे और इन्हीं की सुरक्षा की वजह से मैनेजमेंट इत्यादि जो अधियाचन नहीं भेजा करता था और पद रोक लिए जाते थे, जबकि ये पता चलता था कि प्रदेश में टीजीटी पीजीटी के बहुत सारे पद रिक्त हैं। और अब जब से इन तदर्थ शिक्षकों को बाहर किया गया है तो एकता बना करके ये लोग अब मांग कर रहे हैं कि कम से कम शिक्षा मित्रों की तरह इनको विद्यालय में रखा जाए और निश्चित मानदेय इत्यादि दिया जाए। और अगर ऐसा होता है तो फिर ये जो पद हैं, जिस तरीके से शिक्षा मित्र समानुपात अनुपात बराबर कर देते हैं, उसी तरीके से तदर्थ शिक्षक भी अनुपात समानुपात बराबर करेंगे और ये जो पद हैं वो रुक रुक जाएंगे, जिसकी मांग छात्र कर रहे हैं कि जो तदर्थ शिक्षक के जितने भी पद हैं प्रदेश में, अब इन पदों को नई भर्ती में समाहित कर दिया जाए और इन पदों पर विज्ञापन निकाला जाए। लिखा है, तदर्थ शिक्षकों की सेवा समाप्त करने के विरोध में उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षक संघ चंदेल गुट के नेतृत्व में शिक्षकों ने बृहस्पतिवार को पूरे प्रदेश में काली पट्टी बांध करके प्रदर्शन किया। शिक्षकों ने सभी सहायता प्राप्त विद्यालयों में कार्यरत तदर्थ शिक्षकों की सेवा बहाल करने की मांग की है। वाराणसी में आंदोलन का नेतृत्व कर रहे प्रदेश अध्यक्ष चेत नारायण सिंह ने कहा कि संगठन तदर्थ शिक्षकों के साथ अन्याय नहीं होने देगा, उनकी सेवा सुरक्षा के लिए हर संभव संघर्ष होगा। अगले चरण में 22 और 23 नवंबर को लखनऊ स्थित निदेशालय में दो दिवसीय धरना दिया जाएगा। तो अब ऐसा लगता नहीं है कि कुछ हो पाएगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, जैसे बीएड वालों को देख लीजिए, शिक्षा मित्रों को वहां से बाहर किया गया था और इसको लेकर के कई बार प्रदेश में धरना प्रदर्शन हुआ है, आंदोलन हुआ, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। समाचार पत्रों के माध्यम से भी समय समय में बताया गया है कि ये जो अशासकीय इंटर कॉलेज है, इनमें तदर्थ शिक्षकों की नियुक्ति अवैध है। और वहीं पर समाचार पत्रों के माध्यम से यह भी जानकारी दी गई है कि उत्तर प्रदेश में अब तक चौंतीस हजार से ज्यादा तदर्थ शिक्षकों की नियुक्ति हुई है। यहाँ पर देख सकते हैं पांच दिसंबर का समाचार पत्र है और इसमें लिखा बीएड उत्थान जन मोर्चा एवं युवा अधिकार मंच के प्रधान कार्यालय में हुई बैठक में मंच अध्यक्ष संगीता पाल ने युवाओं से एकजुट होने की अपील करते हुए कहा कि अशासकीय इंटर कॉलेजों में उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर के अब तक चौंतीस हजार तदर्थ शिक्षकों को प्रबंधकों और जिला विद्यालय निरीक्षकों ने मोटी रकम रख करके रख लिया है, जो न्यायोचित नहीं है और समान कार्य के आधार पर समान वेतन भी न्यायालय के आदेश से ले रहे हैं। उन्होंने कहा कि न्यायालय के आदेश में अक्षरशः वर्णित है कि चयन आयोग के आने तक ही तदर्थ शिक्षकों को रखा जाएगा। चयन बोर्ड द्वारा चयनित अभ्यर्थियों के आते ही तदर्थ शिक्षकों की नियुक्ति स्वतः समाप्त हो जाएगी, लेकिन अधिकारियों की मिली भगत से तदर्थ शिक्षकों के पदों का अधियाचन ही माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में नहीं भेजते हैं। यही बात मैं आप लोगों को बता रहा था। कुछ प्रबंधक अधिकारियों से मिलकर अधियाचन के पदों पर नियुक्त शिक्षकों को भी ज्वाइनिंग नहीं देते हैं, भटका देते हैं, उनके स्थान पर भी तदर्थ शिक्षकों को नियुक्त कर लेते हैं, जिस कारण माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में जितने पदों पर विज्ञापन निकलता है उतने पदों पर भर्ती नहीं होती है। हाँ, अक्सर यह भी होता है कि जितना विज्ञापन निकलता है उससे कम पदों पर भर्ती होती है। लिखा है, बैठक में युवा मंच के अध्यक्ष अनिल सिंह और पदाधिकारियों सहित बीएड उत्थान जन मोर्चा एवं युवा अधिकार मंच के पदाधिकारियों, तो वास्तव में एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़ी गई है युवा मंच और अन्य संगठनों के द्वारा। तो अब ये मांग है, जिस तरीके से तदर्थ शिक्षक एकजुट हो रहे हैं, इसी तरीके से विद्यार्थी भी इसके बारे में सोचें और अपनी मांग रखें कि ये जितने भी पद हैं, चौंतीस हजार नहीं जितने भी हों बचे हों इस समय, उन सारे पदों को नई भर्ती में समायोजित किया जाए या नया विज्ञापन निकाला जाए। वास्तव में पढ़ने वाले विद्यार्थियों को पता ही नहीं चलता है कि अंदर ही अंदर क्या खेल होता रहता है। तो कम से कम जो लड़ाई लड़ी गई है इन तदर्थ शिक्षकों की, जो गलत तरीके से नियुक्ति हुई थी, जो राजकोष से पैसा ले रहे थे, जो इतनी लंबी लड़ाई तिरानवे से लेकर अब तक जो लड़ी गई है, वो सार्थक तभी हो पाएगी जब इन पदों पर विज्ञापन जारी हो। और अगर ये तदर्थ शिक्षक जीत गए, यानी कि मानदेय इत्यादि पर रख लिए गए, तब फिर आपके ये जो पद है वो जुड़ नहीं पाएंगे। मेरा काम है आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देना और सारी चीजें मैं नहीं कर सकता हूं, तो ये सब आपको करना है। ये हो गया आज का वीडियो। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।